औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Students, today I Hinan Ara teacher H S Kachloo delivering a lecture for class third. Subject is English. Topic is word building. Actually जो टॉपिक हम द बैलून मैन पढ़ रहे हैं उसके क्वेश्चंस मैंने आपको बताए, तो फिर लैंग्वेज वर्क था, अब वर्ड बिल्डिंग है, तो अब उसके, उसका जो थर्ड पार्ट है पेज नंबर 109 पे है, ठीक है। तो ये देख लीजिए आप, यहाँ पे एक पज़ल, इसको हम पज़ल गेम भी ब-, बता सकते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, पर बीच-बीच में इसमें एक परफेक्ट वर्ड हमें बनाना है। How many colours can you find hidden this, hidden in this maze? कहते हैं कि आप कितने कलर्स इस जो ये बॉक्स दिया गया है इसमें आप कितने कलर्स ढूंढ सकते हो। तो write and encircle the words and the names of colours. आप, अम, उनको एनसर्कल करो, फिर नीचे जो ब्लैंक, ब्लैंक्स दिए गए हैं उनमें उनके नाम भी लिखो। तो ठीक है, ऑरेंज दिया गया है वहीं से, तो हम ढूंढेंगे first colour P U R P L E purple, ठीक है। तो next is B R O W N brown, next is B L U E blue, next is P I N K pink, and next is W H I T E E white, T E white, and ये देख लीजिए आर ई डी रेड। तो ये 6 कलर्स मैंने इसमें आइडेंटिफाई कर दिए, तो आप कुछ और कलर्स भी कर सकते हो। तो now fourth part and the last part of this lesson is fill in the blanks in the balloons with their opposites. इसमें बैलून्स दिए गए हैं, उनमें वर्ड्स एक दिया गया है, उनको हमें अपोजिट्स बताने हैं। You can find them in the poem the balloon man. आप ये इस जो पोइम है इसमें भी आप उनके आंसर ढूंढ सकते हो। One is done for you, एक हमने आपके लिए किया गया है। That's never, always, small, big, rainy, dry, low, high, sit, stand, near, far, तो ये थे आज के दो क्वेश्चंस। इसी के साथ हमें ये वाला चैप्टर जो है कंप्लीट होता है। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में एक और टॉपिक पढ़ेंगे हम। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thank you.